Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में मैं SC ST act यानी कि अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति, जो Scheduled Caste होते हैं उन्हें बोलते हैं अनुसूचित जाति और Schedule Tribe को बोलते हैं अनुसूचित जनजाति, तो उन अत्याचार निरोधक यानी Prevention of Atrocities अधिनियम 1989, अ, जो SC ST act है 1989 का, उस पर विस्तार से चर्चा करूंगा। हम आसान शब्दों में समझने की कोशिश करेंगे कि SC ST act क्या होता है, क्यों ये आया था और Supreme कोर्ट ने अभी-अभी उसमें क्या ऐसा परिवर्तन किया है जिसके बाद ये भारी चर्चा में है। सरकार का इसमें क्या कहना है, विपक्ष क्या बोल रहा है और इसके आने वाले समय में क्या मायने हैं। तो शुरू करते हैं SC ST act 1989। StudyIQ के पेन ड्राइव कोर्सेज उपलब्ध हैं इन सारे एग्जाम्स के लिए, यूपीएससी ऑप्शनल, यूपीएससी, अ, जीएस के लिए, सारे सब्जेक्ट्स के लिए इंडिविजुअली भी अवेलेबल है और एक कंसोलिडेटेड कोर्स भी अवेलेबल है। स्टेट पीसीएस के लिए भी उपलब्ध हैं कई सारे, एसएससी, बैंक पीओ, डिफेंस एग्जाम्स इत्यादि के लिए। आप अगर कोई भी जानकारी चाहते हैं तो StudyIQ dot com visit कर सकते हैं। आप इंस्टाग्राम पे मुझसे जुड़ सकते हैं, मेरी आईडी है टायरलेस सोल, या ट्विटर पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरी आईडी है गौरव गर्ग ट्रिपल एट। हमारा जो माननीय उच्च न्यायालय है यानी कि, अ, हमारा जो Supreme कोर्ट है, उसने अभी-अभी SC ST atrocities act इसमें परिवर्तन करे हैं और Supreme कोर्ट का यह कहना था कि बहुत सारे जो झूठे केसेस हैं वो फाइल किए जाते हैं बदला निकालने के लिए या दूसरे कारण से, इसलिए हमने ऐसा किया है। तो क्या है ये पूरा, अ, SC ST act, इसको एकदम स्टार्टिंग से समझते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो act है 1989 में आया था। उस वक्त भारत में राजीव गांधी जी की सरकार थी। राजीव गांधी जो थे वो भारत के प्रधानमंत्री थे। आपको याद होगा इंदिरा गांधी जी की हत्या के बाद, अ, कांग्रेस को भारी बहुमत मिला था, 400 से ज्यादा सीट मिली थी लोकसभा के ज-, जो जनरल इलेक्शन होते हैं, आम चुनाव होते हैं उसके अंदर, और फिर राजीव गांधी भारत के प्रधानमंत्री बने थे। तो 1989 में जब ये विधेयक सबसे पहली बार बिल संसद के पटल पर रखा गया तो उस समय ये कहा गया था कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए तमाम हमने कोशिशें की हैं, लेकिन उनकी जो कंडीशन है, उनकी जो स्थिति है वो बेहतर नहीं हुई है। आज भी उनके खिलाफ bhedbhav किया जाता है, अत्याचार किए जाते हैं, ताकतवर लोग उन्हें डराने की कोशिश करते हैं। जो SC ST समुदाय है वो इससे काफी ज्यादा पीड़ित है, उनके आत्मसम्मान की रक्षा का सवाल है और जो प्रभावशाली लोग हैं वो उन्हें अपमानित करते हैं। ऐसी स्थितियों में सिविल राइट act ऑफ 1955 और भारतीय दंड संहिता, जिसे बोलते हैं आईपीसी, indian पीनल कोड में किए गए प्रावधान उन्हें न्याय दिलाने में कमजोर पड़ रहे हैं। यानी कि हमें कुछ ऐसा चाहिए जिससे हमारे जो SC ST लोग हैं, जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से ताल्लुक रखते हैं, उन वो सुरक्षित महसूस करें, क्योंकि सिविल राइट act और भारतीय दंड संहिता उनको सुरक्षा देने में नाकाम रहे हैं, उनको ये महसूस करवाने में कि वो भारत देश में एक सेफ हैं, सुरक्षित हैं, उसमें नाकाम रहे हैं। तो हमें कोई एक ऐसा कठोर कानून चाहिए जो उनको सुरक्षा दे सके। तो ये कहा गया था संसद के अंदर।
इन दलीलों के साथ ही जो केंद्र सरकार थी उस वक्त कांग्रेस की, उन्होंने ये विधेयक पास किया। आप याद रखिए, जब भी कोई विधेयक या बिल पास होता है, पहले लोकसभा में फिर राज्यसभा में, या फिर पहले राज्यसभा में फिर लोकसभा में, उसके बाद राष्ट्रपति जी के उस पर साइन हो जाते हैं, तो फिर वो बन जाता है एक act. और इसी के साथ फिर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निरोधक अधिनियम 1989 वो लागू हो गया। इसके बाद 30 जनवरी 1990 को इस कानून को जम्मू कश्मीर को छोड़कर पूरे देश में लागू कर दिया गया। यानी 1999 में ये एक्चुअल में लागू हुआ था 30 जनवरी को, और जम्मू कश्मीर पे ये लागू नहीं होता। कुछ संशोधन इसमें अप्रैल 2016 में भी किए गए थे और 14 अप्रैल 2016 से इसमें कुछ हल्के फुल्के संशोधन किए गए थे, लेकिन जो सबसे बड़ा अभी जो चेंज इसमें आया है वो Supreme कोर्ट ने करा है। अब है क्या ये S C S T act, क्या है ये अनुसूचित जाति जाति अनुसूचित जनजाति जो अधिनियम है क्या है? देखिए, ये हर उस शख्स पर लागू होता है जो इससे बिलोंग नहीं करता, एस सी एस टी में बिलोंग नहीं करता। अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति है और वो अनुसूचित जाति या जनजाति के किसी भी व्यक्ति के साथ मारपीट करता है, उसका उत्पीड़न करता है, तो ये अधिनियम लागू हो जाता है, इसके तहत कार्रवाई की जाती है। एक समझने वाली बात यह है कि लेट से कोई एक जनरल कैटेगरी का व्यक्ति है और वो किसी एससी को पीट देता है, तो जो पीटेगा तो उसमें जो आईपीसी है वो तो लगेगा ही लगेगा, साथ में एससी एसटी act अलग लगेगा। यानी ऐसा नहीं है कि एक दूसरे को सबस्यूम करता है। जो नॉर्मल कार्रवाई है, हमारे जो नॉर्मल कानून है उनके तहत भारतीय दंड संहिता के तहत तो होगी ही होगी, साथ में एससी एसटी के तहत भी कार्रवाई उसके खिलाफ की जाएगी। ये जो कानून है ये जो एससी एसटी पीड़ित है उन्हें विशेष सुरक्षा प्रदान करता है। इस कानून के तहत पीड़ित को अलग अलग अपराध के लिए पिचहत्तर हजार रुपए से लेके आठ लाख पचास हजार रुपए तक की सहायता दी जाती है। इसके अलावा विशेष अदालतें भी बनाई गई है इस तरह के अत्याचारों के लिए, और ये तुरंत फैसले देती है। यानी जो हमारे जो कोर्ट हैं जिनमें करोड़ों जो केसेस हैं जो पेंडिंग रहते हैं, उससे इन पे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एस सी एस टी जो act है इसके लिए विशेष अदालतें भी हैं। इसमें महिलाओं के खिलाफ अगर अत्याचार हो तो महिलाओं को मेडिकल जांच भी करवाई जाती है, उनको राहत राशि दी जाती है। S C S T act के खिलाफ जो मामले हैं उसमें सरकार की तौर तरफ से एक सरकारी वकील या कोई भी जो कानूनी सहायता है वो भी प्रदान की जाती है। केस लड़ने के लिए आर्थिक सहायता भी सरकार की तरफ से प्रोवाइड की जाती है। अब यह देखना है कि किस किस अपराध के लिए लागू होता है S C S T act. अगर आप किसी एस सी एस टी व्यक्ति एस सी एस टी व्यक्ति को अपमानित करते हो, उसे जबरन मल मूत्र खिलाने की कोशिश करते हो, या आप उसका सामाजिक बहिष्कार करते हो, या आप उसको कारोबार करने से उसके साथ इनकार कर देते हो, किसी भी तरह का भेदभाव, आप उसको नौकरी पर रखने से मना कर देते हो, क्यों? क्योंकि वो सिर्फ एक एस सी एस टी को बिलोंग करता है, या आप उसको किसी तरह की सेवाएं देने से इनकार कर देते हो, आप एस सी एस टी समुदाय के किसी सदस्य से आप मारपीट करते हो या आप उन्हें घर परिवार या उनके परिवार के किसी सदस्य को अपमानित करते हो उनके सामने, या आप उसके कपड़े उतार के उसे नंगा करके या किसी कालिक वगैरह पोतते हो, ये अक्सर देखा जाता है। जो हमारे गांव वगैरह के एरिया है उनमें सामाजिक बहिष्कार किया जाता है, उन्हें दौड़ाया जाता है नंगा करके, उनको पीटा जाता है। हमने देखा था गुजरात में भी ये हुआ था कई जगह पे दो हज़ार सोलह के अंदर और 2017 में भी ऊना वगैरह में ये देखा गया था। उनको मारा जा रहा था उनके शर्ट उतार के, उनको अपमानित करना सार्वजनिक तौर पर, उनकी ज़मीन हथिया लेना, उनको भीख मांगने के लिए मजबूर करना, उन्हें बॉन्डेड लेबर यानी बंधुआ मजदूरी करवाना उनसे, उनको वोट देने के लिए बाध्य करना किसी विशेष पक्ष को, या कि कहीं पे जाने से उन्हें रोकना, मंदिरों वगैरह में जाने से रोकना, सार्वजनिक जगह पर जाने से रोकना, उनको मकान छोड़ने के लिए मजबूर करना। तो अगर ये सारी चीज़ें होती हैं, ये वो अपराध हैं जिनमें जो S C S T act है वो लागू हो जाता है। समझने वाली बात यह है कि ये जो सारी मैंने चीज़ें आपको बताई हैं इनमें आईपीसी तो लगेगा ही, यानी भारतीय दंड संहिता के तहत तो कार्रवाई होगी होगी, साथ में S C S T act के तहत भी आपको कार्रवाई झेलनी पड़ेगी। अब S C S T act में अगर मान लीजिए कोई सरकारी कर्मचारी है, उसके खिलाफ ये सारी चीज़ें अगर होती हैं, मान लीजिए कोई सरकारी कर्मचारी ऐसा करता है कि किसी एस सी एस टी व्यक्ति को वो मारता है या पीटता है या इस तरह का कुछ करता है, तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई होती है। और आईपीसी की सजा के अलावा S C S T act में अलग से छह महीने से लेकर उम्र कैद तक की सजा और जुर्माने की व्यवस्था है। और अगर अपराध किसी सरकारी अधिकारी ने किया है तो आईपीसी के अलावा उसे इस कानून के तहत छह महीने से लेकर एक साल तक की सजा होती है। किसी सरकारी अधिकारी पर केस तभी दर्ज किया जा सकता है जब पूरे मामले की जांच के दौरान सरकारी अधिकारी दोषी पाया गया हो। लेकिन अगर वो सरकारी अधिकारी नहीं है तो फिर उस व्यक्ति का अरेस्ट हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर, अगर मान लीजिए आप जनरल कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, आपने किसी एस सी एस टी व्यक्ति के खिलाफ कोई हाथापाई करी, तो वो जाके अगर उसने केस कर दिया, एफ आई आर वगैरह लॉन्च कर दी, तो S C S T act के तहत आपको तुरंत जेल में डाल दिया जाएगा और आपकी जमानत भी नहीं होगी, आपकी एंटिसिपेटरी बेल यानी अग्रिम जमानत नहीं होगी। लेकिन अगर सरकारी अधिकारी है तो पहले थोड़ी सी जांच की जाती है और उस जांच के बाद अगर वो दोषी पाया जाए तो ही उसके खिलाफ केस दर्ज किया जाता है। S C S T act के तहत विशेष अदालतों की व्यवस्था, जैसा मैंने बताया, ये इस कानून में एक आर्टिकल 14 है यानी धारा 14, इसके तहत जो विशेष अदालत है उसकी व्यवस्था की हुई है और ये विशेष अदालतें भारत के हर राज्य में बनी हुई हैं। अगर जैसा मैंने बताया कि अगर कोई व्यक्ति है S C S T act के तहत उस पर केस दर्ज होता है और वो सरकारी कर्मचारी नहीं है तो तुरंत वो गिरफ्तार हो जाएगा और अग्रिम जमानत भी नहीं मिलेगी। और जो नॉर्मल व्यक्ति है उसके लिए जो कैद है वो छः महीने से लेकर उम्र कैद तक है, और जो सरकारी है, सरकारी जो व्यक्ति है उसके लिए छः महीने से लेकर एक साल तक की सजा उसे होती है।
गिरफ्तारी के बाद एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि SC ST act में जो निचली अदालत है वो आपको जमानत नहीं दे सकती, कम से कम हाई कोर्ट आपको जमानत देगा अगर किसी शख्स के खिलाफ केस दर्ज होता है। और गिरफ्तारी के 60 दिन के अंदर पुलिस को चार्जशीट दाखिल करनी होती है। चार्जशीट दाखिल होने के बाद पूरे मामले की सुनवाई विशेष अदालत में होती है, जो SC ST act के मामलों की सुनवाई के लिए बनी होती है। अब Supreme कोर्ट ने यह सब करा क्यों है? आप अब तक ये समझ गए होंगे कि भाई SC ST act क्या है। इसमें काफी सारे प्रोटेक्शन के जो हमारे जो SC ST भाई बहन हैं उनकी प्रोटेक्शन के लिए काफी सारे प्रावधान हैं। देखिए, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट है, उसके मुताबिक 2016 की अगर हम बात करें तो 11,060 ऐसे केस दर्ज हुए थे भारत में जो SC ST act के तहत हुए थे, 11,060 2016 में। इनमें से 935 ऐसी शिकायतें थी जो पूरी तरह से गलत पाई गई, यानी फर्जी पाई गई, यानी किसी ने झूठी शिकायत डलवा दी कि ये मेरे साथ अत्याचार कर रहा है। इनफैक्ट जो सरकारी ऑफिस है उनमें भी ऐसा होता है। मान लीजिए कोई कोई व्यक्ति है, जनरल कैटेगरी का है और उसका जो बॉस है वो SC ST का है, या उल्टा, या मान लीजिए कोई व्यक्ति है उसका बॉस जनरल कैटेगरी का है और वो व्यक्ति SC ST कैटेगरी का है और अफसर है, तो अगर मान लीजिए आपस में कोई लड़ाई हो जाए, कोई कलह हो जाए, तो ये जो SC ST कैटेगरी है, कई बार, सारे केसेस में नहीं, हमने देखा यहाँ पे 935 यानी 15% के आसपास, 10 से 15% के आसपास जो केसेस हैं उनमें ऐसा पाया गया है। ये Supreme कोर्ट ने कहा था 10 से 15% 2015 में, और 2016 में भी आप निकाल सकते हैं 11,060 में 935, तो ये 10% से कम केसेस में ऐसा देखा गया है कि लोग क्या करते हैं, झूठी के वो डलवा देते हैं कि भाई मेरा जो बॉस है वो जनरल कैटेगरी का है, उसने मुझे जाति सूचक शब्दों का मेरे साथ उपयोग किया, मुझे अपमानित करा, या मुझे दूसरे जो शब्द जो बैन है या जो बहुत ज़्यादा डेरोगेटरी हैं, जो बहुत ज़्यादा जिन्हें कहते हैं कि इंसल्टिंग शब्द हैं, उनका इस्तेमाल किया, अक्सर देखे जाते हैं। डिपार्टमेंट की जब कार्रवाई होती है तो ये सामने आते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि कोई बिजनेसमैन है, अगर कोई दूसरा बिजनेसमैन उसकी पेमेंट नहीं दे रहा तो वो उस पर झूठा S C S T case डलवा देता है। उसके यहाँ अगर कोई S C S T community का व्यक्ति काम कर रहा है तो वो बोलता है कि मैं इसके साथ पेमेंट लेने गया, इस मैंने पेमेंट लेने भेजा अपने व्यक्ति को और उसने उसे ये कह के भगा दिया कि उसे जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल करा उसके खिलाफ, तो सीधा क्रिमिनल कंप्लेन बन जाती है। तो यानी कि ये जो कानून है इसका इस्तेमाल आपसी रंजिश मिटाने के लिए या झूठे केस, कई तो लोग बैठे ही इसीलिए हैं कि वो बस इस तरह के केस बनाएं और इसको काफ़ी अच्छा पैसा ये लोग इसमें ऐंठ लेते थे इस तरह के केस डाल के। ये सब Supreme कोर्ट के इसमें ऑब्जर्वेशन थे। शिकायत दर्ज होने के तुरंत बाद गिरफ्तारी तय हो जाती है और आ, क्योंकि इसमें यूनिलेटरल यानी एक ही व्यक्ति कंप्लेन कर दे तुरंत अरेस्ट हो जाता है, तो इसमें जो कानून का दुरुपयोग है उसके चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। इसीलिए Supreme कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी और Supreme कोर्ट ने अब कहा है कि ये जो अरेस्ट है ये तुरंत नहीं होगा। तो हम देखते हैं Supreme कोर्ट ने क्या-क्या कहा। सबसे पहले Supreme कोर्ट ने यह कहा कि S C S T act जो है ये समाज में जो जातिवाद है उसे खत्म नहीं कर रहा बल्कि बढ़ा रहा है, यानी परपेचुएटिंग कास्टिज्म कर सकता है ये। और या कैसे कर सकता है? मान लीजिए अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और किसी SC st भाई बहन ने आपके खिलाफ कोई झूठी कंप्लेन लिखवा दी तो आपको तो उससे और नफरत हो जाएगी कि भाई नहीं, आप तो बल्कि SC st जो हैं उनको अपनाने की बजाय आप उनसे और दूर हो जाएंगे। जैसा कि अक्सर रिजर्वेशन वगैरह में भी देखा जाता है कि लोग जो हैं वो रिजर्वेशन से नफरत करते हैं, उन्हें लगता है उनके साथ किसी तरह का अत्याचार हो रहा है या उनके साथ किसी तरह का bhedbhav हो रहा है, और तो ये परपेचुएट कर सकता है कास्टिज्म को। इससे एक उल्टा प्रभाव हो सकता है हमारे समाज पे, हमारे संविधान पे, ये Supreme कोर्ट ने कहा है। और Supreme कोर्ट ने कुछ चीजें और भी कही हैं, जैसे Supreme कोर्ट ने यह कहा कि इसमें क्योंकि जो अरेस्ट है वो तुरंत हो जाता है और इसमें पब्लिक सर्वेंट वगैरह भी अरेस्ट हो सकते हैं, तो इसलिए हमें इस कानून में हम थोड़ा सा इसे डाइल्यूट कर रहे हैं, यानी इसे थोड़ा उदार बना रहे हैं, इसकी सख्ती कम कर रहे हैं। अभी सख्ती कैसे कम करिए? सबसे पहले Supreme कोर्ट ने यह कहा है कि SC ST act के तहत जो मामलों की जांच होगी वो कम से कम डिप्टी एसपी रैंक का करेगा, जो डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस है कम से कम उस रैंक का अधिकारी करेगा। पहले ये जो जांच है इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी कर सकते थे। इससे क्या होगा, जो डीएसपी रैंक का अधिकारी करेगा तो इससे एटलीस्ट वो एक उसके पास एक काफी मैच्योरिटी होगी इन केसेस को समझने की, इनकी जांच करने की, तो उससे जो झूठे केसेस वगैरह हैं उनमें वो अपने एक्सपीरियंस से उनको हैंडल कर सकता है। दूसरा, किसी भी सरकारी अधिकारी पर अगर केस दर्ज होता है तो गिरफ्तारी तुरंत नहीं होगी, उस सरकारी अधिकारी के विभाग से गिरफ्तारी के लिए इजाजत लेनी होगी, यानी मजिस्ट्रेट से जो इजाजत लेनी होगी। पहले जो भी रीजन आप देंगे उसको अरेस्ट करवाने के, वो पहले स्क्रूटिनाइज किए जाएंगे, उनकी जांच होगी मजिस्ट्रेट के द्वारा और फिर उस, उसको तभी गिरफ्तार किया जाएगा। ये जो बेंच था Supreme कोर्ट का, इसमें दो लोग थे, दो हमारे न्यायमूर्ति थे, एक तो थे ए के गोयल और एक थे यू यू ललित। उन्होंने ये भी कहा है कि पहले एंटिसिपेटरी बेल नहीं होती थी, यानी अग्रिम जमानत नहीं होती थी, लेकिन अब अग्रिम जमानत हो पाएगी। ये सबसे बड़ा फैसला किया है कि किसी भी व्यक्ति पर केस दर्ज होने के बाद उसे अग्रिम जमानत भी दी जा सकती है। पहले अग्रिम जमानत का जो प्रावधान है वो इसमें नहीं था, और जमानत देने का जो अधिकार है वो भी मजिस्ट्रेट के पास होगा। पहले सिर्फ हाई कोर्ट आपको जमानत दे सकता था, अब मजिस्ट्रेट भी दे पाएगा। अगर किसी आम आदमी पर SC ST act के तहत केस दर्ज होता है तो उसकी भी गिरफ्तारी तुरंत नहीं होगी, उसकी गिरफ्तारी के लिए जिले के एसपी या एसएसपी से इजाजत लेनी होगी। यानी आम आदमी और सरकारी अधिकारी दोनों जो है, दोनों को थोड़ी सी प्रोटेक्शन दी गई है। अब होप, आई होप आपको ये पूरा मुद्दा समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको ये बताता हूं कि ये क्रिटिसिज्म क्या हो रहा है इसका। अब हमने एक पहलू तो देख लिया कि ठीक है भाई फेक केसेस दर्ज होते हैं और ये होते हैं, ये सच्चाई है, ये हर कोई मानता है कि फेक केसेस दर्ज होते हैं। लेकिन अब दूसरी सिक्के का दूसरा पहलू देखते हैं। सिक्के का दूसरा पहलू ये है कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की ही अगर हम रिपोर्ट देखें तो जो SC ST act है भारत में वो उतना कारगर नहीं है। उसमें जो कन्विक्शन होती है वो बहुत कम होती है। एनसीआरबी डेटा ये कहता है कि 2016 में सिर्फ 15.4% केसेस में कन्विक्शन हुआ है। कन्विक्शन का मतलब वास्तव में किसी को सजा नहीं होती। अगर मान लो कोई फेक केस डलवा भी दे तो वास्तव में उसे सजा नहीं होती, अगर कोई सच्चा केस भी डाल दे तो वास्तव में उसे सजा नहीं होती। दूसरा सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म ये है कि अगर मान लो किसी को जमानत मिल जाती है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो केस झूठा था। जैसे अगर हम कह रहे हैं कि भाई सिर्फ 15% लोगों को जमानत मिली है, इसका मतलब क्या है कि 85% लोग जो हैं, 15% लोगों को सजा मिली है, तो मतलब 85% क्या है, वो, वो जमानत तो उनको हो गई। तो जमानत का मतलब ये नहीं होता कि व्यक्ति दोषी नहीं है, उसमें हो सकता है इन्वेस्टिगेशन ढंग से ना हुआ हो। और इस तरह की चीज़ें अक्सर होती हैं। जो एस सी एस टी समुदाय है उसमें पुलिस जो है वो भी ढंग से अपना काम नहीं करती, उनके खिलाफ उत्पीड़न होते हैं, अत्याचार होते हैं। पुलिस कई बार दलित जो होते हैं हमारे, अ, दलित भाई बहन, उन्हें ये फोर्स करती है कि केस वापस ले लो या जो स्टेटमेंट है वो बदल दो। दूसरी बात, जजेस ने यह कहा है कि एनसीआरबी डेटा के हिसाब से लगभग 2016 में पाँच हज़ार तीन सौ सैंतालीस केस हैं जो फॉल्स पाए गए हैं। ये क्लियर है आपको? पाँच हज़ार तीन सौ सैंतालीस केसेस जो हैं वो फॉल्स पाए गए हैं, लेकिन उन्होंने ये, अ, मेंशन नहीं किया कि 40,801 केसेस हैं जो रजिस्टर हुए थे दलित के खिलाफ। और अगर आप ये रेशो देखें तो ये काफ़ी कम है, यानी एक आठवां हिस्सा उससे, अ, उतने ही फेक हैं, बाकी सारे असली केसेस हैं। तो इससे जो असली केसेस हैं उन पर भी दुष्प्रभाव पड़ेगा। ये, अ, एक क्रिटिसिज्म हो रहा है इसका। उसके अलावा जो ministry of social justice and empowerment का डेटा है, जो जजेस ने एक और कंसिडर किया है कि 2015 में, अ, पंद्रह हज़ार छः सौ अड़तीस केसेस, अ, कोर्ट ने डिसाइड करे थे, इनमें 11,024 केसेस में एक्विटल हो गया था, यानी बरी कर दिया गया था दोषी को। सिर्फ चार सौ पचानवे केसेस हैं जो विड्रॉ हुए थे और 4000 केसेस में ही कुछ, कुछ ना कुछ कन्विक्शन हुआ था, किसी ना किसी तरह की सजा हुई थी। यानी ज्यादातर केसेस में S C S T act के तहत सजा नहीं होती। तो S C S T act को और मजबूत बनाना चाहिए था और S C S T act में जो इन्वेस्टिगेशन और ये होता है उसे और मजबूत करना चाहिए था, रादर देन इसको डाइल्यूट करने की बजाय। दलितों के खिलाफ जो अत्याचार हैं भारत में वो बढ़ रहे हैं। अगर आप एनसीआरबी की रिपोर्ट देखें तो हर, अ, 10 लाख S C S T population के ऊपर 214 इंसिडेंट हुए थे 2016 में, और ये पिछले साल से यानी 2015 से ज़्यादा है। 2015 में ये 207 थे। तो दलितों के खिलाफ जो भारत में अत्याचार हैं वो बढ़ ही रहे हैं, कम नहीं हो रहे हैं। ऐसे में अगर आप S C S T act को और कम पुख्ता बना देते हो, कम स्ट्रिक्ट बना देते हो, तो फिर, अ, इससे जो दलित वगैरह हैं वो, अ, महसूस नहीं करेंगे, सेफ महसूस नहीं करेंगे। और जो भारत के बहुत सारे एस सी एस टी, अ, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, सांसद हैं, उन्होंने भी इसके खिलाफ आवाज़ उठाई है। उन्होंने सरकार को कहा है कि सरकार इस पर कुछ बोल क्यों नहीं रही है, सरकार को सुप्रीम कोर्ट को एक रिव्यू के लिए बोलना चाहिए कि वो रिव्यू करें इसको, अपने डिसीजन को, और इसको वापस लें। और जो कांग्रेस की सरकार है, विपक्ष है, वो भी ये कह रहा है कि इस पे जो, अ, जो अभी मौजूदा सरकार है वो उसकी चुप्पी है और दलितों के खिलाफ ये अत्याचार है, दलितों के खिलाफ ये एक उनका जो स्टैंड है वो ठीक नहीं है, और उन्हें भी सुप्रीम कोर्ट को ये रिक्वेस्ट करनी चाहिए कि वो इस पे रिव्यू, अ, इसको करें। तो ये था S C S T act और उसमें किया हुआ बदलाव। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अ, आसान शब्दों में हमने इस पूरे एक वी-, अ, वीडियो में एक प्रैक्टिकली, काफ़ी प्रैक्टिकल वे में इसको समझने की हमने कोशिश करी। Thank you for watching.